एक बार फिर चाइना ने इंडिया को यन यस्ची मेंबर्शिप मिलने से रोका इस पार उसने बोला कि चब तक भारत यन पीटी पर साइन नहीं करता तब तक उसे मेंबर्शिप दिलाने में हम सपोर्ट नहीं करेंगे तो दोस्तों आज चानेंगे एन पीटी होता क्या है और एन पीटी पर साइन किये बगार इंडिया को मेंबर्शिप क्यों नहीं मिल सकती है चबके उल्टे देखा जाया तो इस पर फ्रांस ने साइन नहीं किया था और उसे एन यस्ची क्रूप में मेंबर्शिप दी जा चु नुक्लियर बेपन परमाडू अवप्रसार शंधी यन पीटी के घोसडा उननी सो सत्तर नाइन्टिन सेवेंटी में होई थी अब तक 180 कंट्री ने इस पर साइन कर चुके है इस पर साइन करने वाले देश भविस्य में फ्यूचर में परमाडू हत्यार डेवलप बिक्सित नहीं कर सकते हालंकि वे सांति पूर्ण उत्तेसों के लिए परमाडू उर्चा का इस्तमाल कर सकते हैं और इसकी निगराने जो है अंतरास्ट्री परमाडू उर्चा एजनसी इंग्लिस में आई-ए-ए-ए के परिच्छक करते हैं आपको पता दे है इस पर साइन न करने वाला देश भारत है इसके साथ में पाकिस्तान और इसराइल भी सामिल है जबकि उत्तर कुरिया नौर्च कुरिया पहले इस समझोते से अलग हो चुका है भारत का क्या कहना है भारत काफी समय से खता आ रहा है कि वह अंतरास्ट्री संदी पर माבो अप्रसार संदी पर साइन नहीं करेगा क्योंकि यह भीद भाव पून है भारत और इस संदी पर साइन नहीं करने वाले देसों का तर्क क्या है कि ड्योलम कंट्री पहले से इपना प्रमाडो हथ्यार बना दिये है भर चुके है अब बाकी देशों पर प्रशाज संधी यह नपीटी थोप रहे हैं कि वह लोग परमाड़ों हथ्यार नब बना पाए अपनी स्वर्च्छा न कर पाए और दूसरी ओर चाइना बोलता है कि जब तक इंडिया यह नपीटी पर साइन नहीं करेगा तब तक उसस पर इनस्टी की मेंबर्सिप मिलने में हम सपोर्ट नहीं करेंगे उस पर हमेशा पीटो फार लगा देंगे और वहीं दूसरे ओर देखा जाए दोस्तों कि इंडिया बोलता है फ्रांस ने भी इस पर साइन नहीं किया है तो उसको आपनी क्यों दे दिया है इस पर चाइना क्यों कि वह जक्षु का संस्थापक देश है फांडर देश है फांडर कैंट्री दोस्तों आपको पीचान के ताचभर होगा यंडिया भी यूंद. Us C हीका पाउंडर मेंबर है संस्थापक देश है फिर चाइना का दोगलापन बार-बार इंडिया के साथ में क्यों आता है इसके पीछी एक ही रिजन है कि चाइना चाहता है कि इंडिया कभी भी मेरे पराबर ना पाए और यह से में मैं 16 राज करो और पूरे कंट्री को मैं देखो इ झाल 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 झाल